हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल Study Sirji में। दोस्तों, आप सभी के लिए बिग अपडेट निकल के आ रही है। जैसा कि हमने पिछले वीडियो में आपसे बात किया था कि 28 अगस्त को आपका जो है फैसला फाइनल ईयर को लेकर के सुप्रीम कोर्ट सुना सकता है। तो आप पर जो फाइनल ईयर को लेकर के मैंने पिछले वीडियो में संभावित डेट की बात की थी, टेंटेटिव डेट, लेकिन, लेकिन यहाँ पर पूरी तरीके से ये डेट आपके लिए सर्वोच्च न्यायालय की तरफ से पारित कर दिया गया कि आपका जो फैसला है वो कल ही सुनाया जाएगा। अंतिम वर्ष की परीक्षा सर्वोच्च न्यायालय ने 28 अगस्त को फैसला सुनाने का अपना निर्णय, जी गाइस, अपना निर्णय वो जो है डिक्लेयर कर दिए हैं कि हम जो है कल अपना फैसला सुनाएंगे। आज की लेटेस्ट अपडेट आप देख पा रहे होंगे 27 अगस्त की इसी गाइस लगभग लगभग 1:30 बजे की ये लेटेस्ट अपडेट निकल के आ रही है कि आपको पूरी तरीके से जो है आपका फैसला फाइनल ईयर के लेकर के सुनाया जा सकता है। फिलहाल आपको बता दें कुछ बातें यहाँ पर मैं आपसे करना चाहता हूँ जिसको जी गाइस जो आपके इस फैसले को आखिरकार क्यों डिले कर रहा है, UGC की गाइडलाइन को सुप्रीम कोर्ट आखिरकार क्यों नहीं फैसला सुना रही, अपने फैसले पर क्यों अस्थिर बनी हुई है, फैसला भी सुरक्षित रख लिया, कई सारी डेट भी डिक्लेयर कर दिया। आपको बता दें 27 जुलाई से आज अगर बात करें, जी गाइस 27 जुलाई से अगर आज बात करें तो 27 अगस्त हो गया, लगभग एक महीने का दरमियान। इसमें कई सारी डेटेड आज दी गई। 27 के बाद 31 जुलाई, 31 के बाद 4 अगस्त, 4 अगस्त के बाद 10 अगस्त, 10 अगस्त के बाद सीधे सीधे 14, 14 से 18, 18 से फैसला सुरक्षित रख लिया गया है। अब फैसला सुरक्षित रखने के बाद 23 कभी बताया गया, कभी 26 बताया गया, जैसा कि 26 को भी फैसला ना आ सका। आज 27 है, कल की डेट में कंफर्म हुआ है कि कल आपका फैसला सुना दिया जाएगा। जो ये UGC की गाइडलाइन को लेकर के सुप्रीम कोर्ट की रवैया है, कहना तो नहीं चाहिए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट भी कहीं ना कहीं UGC के साथ मिल चुका है। इस वजह से क्यों, क्योंकि अब कुछ दिन ही बचे हैं सितंबर आने में और सभी यूनिवर्सिटियां एग्ज़ाम कराना स्टार्ट कर देंगी, छात्र मजबूरन एग्ज़ाम देने को लेकर के तैयार हो जाएंगे। और फाइनल टर्म्स में आकर के सीधे शब्दों में क्यों इतना डेट दे चुके हैं, छात्र इतना फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं और उनको गुमराह कर रही है, और कहीं ना कहीं वो आकर के कह सकती है कि आप छात्र जो है एग्ज़ाम दें, क्योंकि बगैर एग्ज़ाम के आपको डिग्री कैसे दी जाएगी। तो छात्र पूरी तरीके से सुप्रीम कोर्ट में भी जो अपनी रवैये, जो अपनी सुनवाई के लिए गए थे, उनका भी जो वक्तव्य या जो उनका एक उम्मीद थी, जिनकी एक उम्मीद थी, उस पर भी पानी फिर जाएगा। तो आप सभी से हम यही कहेंगे, क्यों, क्योंकि जो ये रवैया है सुप्रीम कोर्ट का, ये नहीं बताता कि आपको प्रमोट किया जाएगा या आपकी परीक्षाएं कैंसिल की जाएगी। तो आप अपना एग्ज़ाम हालांकि पढ़ते रहिए, एक औपचारिकताएं बाकी हैं सुप्रीम कोर्ट को एग्ज़ाम कराने को लेकर के, अपने बात को रखने को लेकर, लेकिन हमें नहीं लगता कि आने वाले 28 अगस्त को आपका फाइनल फैसला भी सुनाया जा सकता है। लेकिन इस पर हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने मोहर लगा दी है और इस बात को जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, I hope final order comes on 28 अगस्त। अलख आलोक श्रीवास्तव जी ने इस बात को सुप्रीम कोर्ट से कहा और सुप्रीम कोर्ट ने अपनी इस बात को कंफर्म कर दिया कि हम कल की डेट में ही अपना फैसला सुनाने वाले हैं।
UGC का जो मसला है आप सभी को पता है, काफ़ी दिनों से ये चल रहा है। सुप्रीम कोर्ट में लेकर के बातें क्या है, तीस सितंबर तक एग्ज़ाम कराने को है, छात्र तैयार नहीं एग्ज़ाम देने को लेकर के। इस समय जो सबसे बड़ा मसला आ रहा है एन टी सी का, इस नीट और जो है आपके जेई मेंस को लेकर के देश में घमासान मचा हुआ है। सभी कई कई राज्य, कई स्टेट ऐसे हैं जो एग्ज़ाम न कराने के, ठीक है, एग्ज़ाम न कराने के मूड में है, क्योंकि सिचुएशन कंडीशन जो कोविड नाइन्टीन का है ये बिल्कुल इजाज़त नहीं देता। दिल्ली, महाराष्ट्र सहित कई अन्य राज्य ने अंतिम वर्ष की परीक्षा आयोजित नहीं करने का फैसला लिया, लेकिन UGC ने कहा परीक्षा रद्द करने का अधिकार इनके पास नहीं है। ये मसला काफ़ी पुराना हो चुका है और इस बात को कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट, बिल्कुल सुप्रीम कोर्ट के पास सारी जो भी दलीलें थी छात्रों ने पेश की। अब एक नया मसला आ चुका है नीट और जेई को लेकर के, साथ ही साथ UGC को लेकर के फाइनल ईयर के छात्रों का तो जो रवैया था या फिर कहें जो उनका अपना विरोध प्रदर्शन था वो तो चल ही रहा था, लेकिन अब नीट और मेडिकल की और जो इंजीनियरिंग की परीक्षा है उसको लेकर के भी एक देश में नई नई कहें तो एक जी गाइस, अब उस पर मीडिया की भी नज़र हो गई है और कहीं ना कहीं अब जो UGC की गाइडलाइन को लेकर के फाइनल ईयर के छात्रों की आवाज़ नहीं उठाई जा सकी थी, लेकिन अब नीट के छात्र और इंजीनियरिंग के छात्र अपनी आवाज़ को एक बुलंद करके मीडिया तक पहुंचा चुके हैं और वो कहीं ना कहीं अपने साथ इंसाफ मांग रहे हैं कि हमें इस वक्त एग्ज़ाम न कराया जाए। क्यों? क्योंकि ऐसी सिचुएशन में अगर हमें कोविड होता है तो हम क्या करें। साथ ही UGC की गाइडलाइन को लेकर के भी काफ़ी दिन से मसला चल रहा था, जबकि फाइनल ईयर के छात्र फरवरी से ही चले आ रहे हैं। फरवरी से कहीं ना कहीं अप्रैल में उनको आश्वासन दिया गया, आश्वासन देने के बाद उनको जो है जून में कहा गया, जून में एक जुलाई से कहा गया कि इकतीस जुलाई के बीच परीक्षाएं होंगी। फिर छः जुलाई को अचानक जो है टेंडम में एक UGC की गाइडलाइन आते ही सारे छात्रों में एक बवाल सा मच गया और देश में इस समय चौंतीस पैंतीस लाख की केसेस हैं जो कोविड नाइन्टीन को लेकर के, और एक दिन में सड़सठ अड़सठ हज़ार बासठ हज़ार की केस आ रही है। सत अगर बात करें तो इकसठ बासठ हज़ार पूरे देश में मर भी चुके हैं, इतने तादाद में छात्र, इतने तादाद में लोगों की जानें जा चुकी है। अब ऐसे में देखना है कि क्या आपके साथ एग्ज़ाम हो पाएगा या नहीं। आपको बता दें कि कई राज्य सरकारें इस बात को विरोध कर रही हैं। ये कल तक सुप्रीम कोर्ट एक अपनी औपचारिक जो है शुरू सुनवाई करेगा। अब देखना है कि क्या कल आपके साथ न्याय हो पाएगा। हालांकि काफ़ी दिनों से ये अटकलें जारी हैं, काफ़ी दिनों से छात्रों की निगाहें हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट UGC की गाइडलाइन को लेकर के कोई पुख्ता बात नहीं रख पा रहा है और वो छात्रों को एक डेट दिए देता चला जा रहा है। छब्बीस अगस्त अट्ठाईस अट्ठाईस को, जैसा कि कल की डेट में आपका फाइनल फैसला आने वाला है। अगर कल आपका फाइनल फैसला आता है और वो हो सकता है प्रमोशन को लेकर के या फिर एग्ज़ाम को लेकर के, अगर एग्ज़ाम को लेकर के होगा तो छात्र पूरी तरीके से कहाँ जाएंगे, इसलिए आप अपनी तैयारी जारी रखें। अगर एग्ज़ाम के लिए अगर सुप्रीम कोर्ट इजाज़त दे देता है तो आपको एग्ज़ाम देना ही होगा हर हाल में। इस वजह से आप अपनी तैयारी रखिए। क्यों? क्योंकि जो ये रवैया है ये बिल्कुल साफ है कि हो सकता है आपका एग्ज़ाम को लेकर सुप्रीम कोर्ट हाँ में हाँ मिला ही दे। तो गाइस ये थी पूरी बात, हमें बस यही बताना था कि आप अपनी तैयारी जारी रखें। क्यों? क्योंकि ये जो रवैया है सुप्रीम कोर्ट का फैसला सुनाने का, अगर सुनाना होता तो 10 अगस्त को ही सुना देती, लेकिन 10 अगस्त से आज 28 अगस्त, आज 27 अगस्त है, कल 28 अगस्त होने वाला है। अब ऐसी सिचुएशन में देखना है कि क्या आपका फैसला आएगा या नहीं, इस पर बहुत बड़ा सवाल है। आपकी तरह मेरी भी निगाहें सुप्रीम कोर्ट के हर वक्त पल पल रहती हैं कि कब प्रमोशन को लेकर के बात दे दे, लेकिन हमें ऐसा बिल्कुल नहीं लगता। फिलहाल आप मेरे साथ जुड़िए और अपनी आवाज़ को उठाइए। फिलहाल आवाज़ उठाने का आप कोई मतलब ही नहीं निकलता। क्यों? क्योंकि सारी एजेंसियां सुप्रीम कोर्ट और सरकार भी एक साथ हो चुकी है। हम जिसके पास जाना चाहते थे वो भी अब साथ हो चुकी है। तो ऐसे में अब कुछ कहा नहीं जा सकता। हम यही आपसे अपील करेंगे कि आप स्टडी अपनी कंटिन्यू रखिए, जिससे कि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। आप सभी का लास्ट तक वीडियो देखने के लिए तहे दिल से शुक्रिया। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए नोटिस, एक नए गाइडलाइन के साथ। Thank you. जय हिंद, वंदे मातरम।